Hello friends, welcome to Brightenyoureducation. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि how to solve quadratic equation, कि हम Quadratic Quadratic Equation को हम कैसे सोल्व करते हैं और इसके कितने मेथड होते हैं सोल्व करने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो देखते हैं फ्रेंड्स कि हमारा फर्स्ट मेथड क्या है, हमारा Factorise method. सेकंड मेथड होता है हमारा Completing square method and third होता है हमारा Quadraticformula एंड फोर्थ होता है हमारा Graphic method, जो कि ये हमारे सिलेबस में नहीं है तो हम इसे पढ़ने वाले नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको Quadratic Equation के बारे में नहीं पता अगर तो आप हमारे चैनल पर जाइए और हमने लास्ट वीडियो में Quadratic Equation का इंट्रोडक्शन दिया है और अच्छे तरीके से समझाया है कि Quadratic Equation हम कहते किसे हैं। तो फ्रेंड्स, हम आज के आज की वीडियो में हम देखते हैं अपना फर्स्ट मेथड की Factorise method हमारा क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, Factorise method को हमें समझने के लिए स्टेप बाय हमें समझना पड़ेगा। Factorise method it's very simple, बस आप बात आती है कि आप कितने फोकस से आप चीज़ों को समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं। कोई हमारे पास इक्वेशन है x square plus five x plus six is equal to zero. तो हमें इसे Factorise method को हमें स्टेप बाय समझना पड़ेगा। तो देखिए, फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे वो जानेंगे। देखिए, फर्स्ट स्टेप में हमें करना है कि जो भी हमारा कांस्टेंट है उसकी मल्टीप्लाई हमें एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से करनी पड़ेगी। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है। तो मैंने क्या बोला, एक्स जो भी हमारा कांस्टेंट नंबर है उसकी मल्टीप्लाई हमें किससे करनी पड़ेगी, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से करनी पड़ेगी। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या था हमारा, वन था, तो सिक्स वन था सिक्स। सेकेंड स्टेप में हम देखेंगे कि सिक्स हमारे कौन से किसके टेबल में हमारा सिक्स आ रहा है। हम ऐसा नंबर देखेंगे जिसके टेबल में हमारा क्या आ रहा हो, सिक्स आ रहा हो। तो सबसे पहले हमारा किसके टेबल में आएगा, टू के टेबल में, टू थ्री ज़ा सिक्स। बट हमें ये ध्यान भी रखना पड़ेगा कि हमारा हमारी सेकंड थर्ड कंडीशन क्या होगी कि प्लस करके, ये जो आपको साइन दिख रहा है ना, ये इधर वाला सिक्स के बराबर वाला, हमें प्लस करके फाइव भी लाना है। तो क्या हमारा फाइव आ रहा है, तो अगर हम टू प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा हमारा, फाइव आएगा। वरना तो सिक्स तो सिक्स के टेबल में भी आता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, मगर प्लस करके कितना आ रहा था यहाँ पर, सेवन आ रहा था। अगर यहाँ पर सेवन होता तो हम जब ये कंडीशन अप्लाई करते, मगर अब हमें क्या करनी पड़ेगी, टू प्लस थ्री वाली। देखिए फ्रेंड्स, तो एक्स स्क्वायर प्लस फाइव की जगह हमें क्या करना पड़ेगा, टू प्लस थ्री लिखना पड़ेगा, एक्स ऐसी और plus six is equal to zero.
एक्स स्क्वायर हमारा ऐसी, टू की मल्टीप्लाई एक्स से कीजिए, ब्रैकेट ओपन कीजिए तो टू एक्स, थ्री की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो three x plus six is equal to zero. Pair बना लीजिए, एक पेयर इसका और एक पेयर इसका। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले कि हमारा कॉमन क्या है। देखिए एक्स दोनों में है तो हम छोटे वाले को बाहर निकालते हैं, तो एक्स मैंने बाहर निकाल लिया। एक्स स्क्वायर को एक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, एक्स आएगा। यहाँ से एक्स मैंने बाहर निकाल लिया तो बचा क्या, टू प्लस यहाँ पर क्या कॉमन है हमारा, यहाँ पर थ्री कॉमन है, क्योंकि एक्स तो दोनों में है नहीं तो थ्री है हमारा, तो मैंने थ्री कॉमन ले लिया। कॉमन का मतलब होता है डिवाइड करना, अगर तो थ्री को थ्री से डिवाइड करूँगा तो वन ही आएगा, और यहाँ पर क्या बचा, एक्स बचा। अगर मैं सिक्स को थ्री से डिवाइड करूँ तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा, टू आएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपको देखना हो कि हम क्वेश्चन सही कर रहे हैं या गलत में कोई हमारी मिस्टेक तो नहीं हुई, तो आप इन दो ब्रैकेटों को देख लीजिए। अगर ये दोनों ब्रैकेट सेम आती हैं, अगर ये दोनों ब्रैकेट सेम आती हैं तो हमारा क्वेश्चन क्या है, राइट, ओके। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास ये दो ब्रैकेट हो गई, तो एक ब्रैकेट हमने कॉमन ले ली एक्स प्लस टू। अब यहाँ पर क्या बचा, एक्स प्लस थ्री बचा। तो कुछ नहीं करना, बस एक बार एक्स प्लस टू के इक्वल में ज़ीरो रखना है आपको, और एक बार एक्स प्लस थ्री के इक्वल में ज़ीरो रखना है। तो ये प्लस का टू है तो इधर उधर जाके माइनस का टू, ये प्लस का थ्री है तो उस साइड जाके माइनस का थ्री, तो ये हमारे ज़ीरोज़ आ गए। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जब भी हमारे इक्वेशन में दोनों पॉजिटिव होंगे तो क्या आएँगे, दोनों निगेटिव आएँगे। तो फ्रेंड्स देखते हैं सेकंड एग्जांपल और देखते हैं, फिर उसके बाद हम वीडियो को वहीं पर स्टॉप करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, देखते हैं हम सेकंड एग्जाम्पल। देखिए फ्रेंड्स, अगर सपोज कीजिए two x square plus three x plus one is equal to zero, अगर आपके एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट, अगर आपके एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू है या कोई भी अलग वन से अलग कुछ भी है, तो हम कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले स्टेप क्या था हमारा, फर्स्ट स्टेप क्या था हमारा, जो भी हमारा कांस्टेंट नंबर उसकी मल्टीप्लाई हम किससे करते थे, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से। तो वन मल्टीप्लाई टू, तो टू वन ज़ा टू। अब हमें देखना पड़ेगा टू किसके टेबल में आता है, टू तो टू के टेबल में ही आता है, तो टू वन ज़ा टू। क्या टू प्लस वन करके थ्री आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। तो हम थ्री की जगह क्या रखेंगे, टू प्लस वन। तो टू एक्स स्क्वायर हमारा ऐसी, अब थ्री की जगह क्या रखना है हमें, टू प्लस वन, एक्स ऐसी हमारा, वन ऐसी हमारा। देखिए तो टू एक्स स्क्वायर हमारा ऐसी, ब्रैकेट ओपन कीजिए तो टू की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स, वन की एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स ही आएगा, और plus one is equal to zero. Pair बना लीजिए, एक इसका और एक इसका। यहाँ पर क्या कॉमन है, यहाँ पर टू भी है दोनों में, और एक्स स्क्वायर और एक्स मतलब एक्स भी है, तो छोटा वाला हम बाहर निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर क्या बचेगा, x बचेगा, क्योंकि टू से टू कैंसिल और एक्स स्क्वायर को x से डिवाइड करेंगे तो एक एक्स से बचेगा। यहाँ पर टू एक्स को टू एक्स से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन। यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं है तो वन, तो x प्लस वन हमारा ऐसे ही आ जाएगा। देखिए दोनों ब्रैकेट हमारी सेम आ चुकी हैं, तो मतलब कि हमारा क्वेश्चन अभी तक यहाँ तक क्या है, राइट। देखिए दोनों ब्रैकेटें सेम आ गई तो एक ब्रैकेट को बाहर निकाल लीजिए। अब बचेगा क्या, two x plus one is equal to zero. बस कुछ नहीं करना, एक बार x प्लस वन के इक्वल में ज़ीरो रखना है आपको और एक बार टू एक्स प्लस वन के इक्वल में। तो ये प्लस का वन है तो उधर जाकर माइनस का वन, और two x is equal to, ये प्लस का वन है तो माइनस का वन, तो क्या आ गया हमारा x is equal to minus के one upon two. I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.